अगर आप Telegram पर ऑफर्स का फायदा उठाते हैं, मूवीज देखते हैं या डाटा एक्सचेंज करते हैं, कुल मिलाकर अगर आप Telegram यूज करते हैं तो आपके लिए बहुत बुरी खबर है, क्योंकि दोस्तों जल्द ही भारत सरकार Telegram पर बैन लगा सकती है। देश में Telegram पूरी तरीके से बंद हो सकता है। आपके मोबाइल फोन से Telegram ऐप अचानक से गायब भी हो सकता है। जी हां दोस्तों, दोस्तों Telegram एक काफी पॉपुलर messaging app है, लाखों लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अब इसकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। दरअसल भारत सरकार criminal activities को लेकर Telegram की जांच कर रही है। इसमें जबरन वसूली और जुआ जैसे मामले शामिल हैं। एक सरकारी अधिकारी के मुताबिक जांच के नतीजों में अगर इन मामलों की पुष्टि हो जाती है तो भारत सरकार इस messaging app पर बैन लगा सकती है पूरी तरीके से। दोस्तों कंपनी के फाउंडर और सीईओ pavel durov की 24 अगस्त को पेरिस में गिरफ्तारी के बाद से यह मामला सामने आ गया है। उन्हें ऐप के मॉडरेशन पॉलिसी को लेकर गिरफ्तार किया गया है। खबरों के मुताबिक उन पर ऐप पर criminal activities को रोकने में नाकाम रहने का आरोप है। आसान भाषा में कहें तो Telegram पर कुछ ऐसे ग्रुप्स एक्टिव हो गए थे, कुछ ऐसे काम हो रहे थे जो कि पूरी तरीके से इलीगल है। इलीगल तरीके से जो जुआ और वसूली के रैकेट हैं वो भी यहाँ पर चल रहे थे। कई अगर नई फिल्म्स आती थी तो वो भी यहाँ पर लीक हो जाती थी, जिसकी वजह से फिल्म मेकर्स, प्रोड्यूसर्स को काफी प्रॉब्लम होती थी। पुलिस ने शुरुआती जांच में पाया कि मॉडरेटर की कमी ने मैनेजिंग ऐप पर जो आपराधिक तरीके की गतिविधियां हो रही हैं उन्हें बिना रोक टोक के चलने दिया, जिस पर रोक लगाने के लिए यह एक्शन लिया गया और सीईओ को भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब दोस्तों भारत सरकार की जांच का फोकस Telegram के पीयर टू पीयर जो कम्युनिकेशन है उस पर होगा, यानी कि किससे कहां पर कैसे कनेक्शन हो रहा है। पीयर टू पीयर मतलब आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आप अपने किसी दोस्त को कुछ भेज रहे हैं, किसी फैमिली मेंबर को कुछ भेज रहे हैं, तो वो भी आपका जो पूरा कनेक्शन है वो यहाँ पर चेक किया जाएगा। अगर कहीं से भी कुछ भी लीक होता है, कोई गैम्बलिंग की घटना का पता चलता है, तो वहां पर उस शख्स के साथ साथ उसकी पूरी कम्युनिटी, उसके पूरे फैमिली, उसकी पूरी एक ग्रुप को छाना जाएगा, पूरी तरीके से जांच पड़ताल की जाएगी। यहां पर दोस्तों गैर कानूनी एक्टिविटीज पर ध्यान भी दिया जाएगा। फाइनल डिसीजन जांच की रिपोर्ट पर ही लिया जाएगा। फिलहाल Telegram के भारत में 50 लाख रजिस्टर्ड यूजर्स हैं। मनी कंट्रोल ने इस बारे में Telegram से जानकारी मांगी है, जिस पर जांच के बाद ही आगे किसी भी तरीके का कोई एक्शन लिया जाएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। नमस्कार।